अकाउंट को हैक होने से बचाने के लिए
रेवेन्यू सोर्सेज लोगों को बताना चाहें। सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? और आई होप that आप सब लोग बहुत अच्छा कर रहे होंगे, अपनी लाइफ में ग्रो कर रहे होंगे। और गाइस हम आ चुके हैं फिर से आप सबके सामने एक बहुत ही शानदार पॉडकास्ट को लेकर एंड बहुत ही शानदार नॉलेज को लेकर। एंड गाइस इस वीडियो के अंदर में आपको बहुत सारी नॉलेज मिलने वाली है, बहुत सी चीज़ें आप जानेंगे about PR, about negative PR. अगर किसी का नेगेटिव रेपुटेशन हो रहा है तो किस प्रकार से हम उसको अच्छा कर सकते हैं। अगर आपके सोशल मीडिया पेजेस में कोई दिक्कत आ रही है, कुछ हैक हो चुका है, कुछ बैन हो रहा है, तो कैसे आप उसको ठीक करने वाले हैं, हम सारी चीज़ें जानेंगे about it, about this industry and बहुत सी चीज़ें आपको सीखने को मिलने वाली हैं। तो गाइस इस पॉडकास्ट को पूरा ज़रूर देखें। एंड आज की जो हमारी गेस्ट हैं वो है Shivya Mishra मैम। तो Shivya Mishra मैम, सबसे पहले आपका स्वागत है हमारे चैनल पे।
Thank you so much Chetan for having me. मुझे बहुत अच्छा लगेगा कि मैं बहुत सारी नॉलेज आप सबको दूंगी और आपसे भी टिप्स एंड ट्रिक्स मिलेंगी कि और कैसे ग्रो हो सकते हैं।
डेफिनेटली डेफिनेटली बहुत सी चीज़ें हम शेयर करने वाले हैं। एंड मैम आपसे हम बहुत सी चीज़ें जानेंगे कि कैसे आपने ये सारी चीज़ें की हैं एंड आप कैसे ये सब चीज़ें कर पा रहे हैं इतनी अच्छे तरीके से।
हम्म
तो फिर मैम चलिए हम स्टार्ट करते हैं चीज़ों को। एंड सबसे पहले हम थोड़ा सा पीछे जाएंगे एंड ये समझेंगे कि मैम आप कैसे इस इंडस्ट्री में आए। जैसे आप एक वुमेन एंटरप्रेन्योर हैं एंड आप आज की डेट में आप बहुत सी चीज़ें कर रहे हैं एंड आज आप बाहर भी शिफ्ट हो चुके हैं, दुबई शिफ्ट हो चुके हैं, लेकिन आपने इन सारी चीज़ों को स्टार्ट कैसे किया?
हम्म
मतलब पहले आपको तो शायद ये सब चीज़ों के बारे में इतना आइडिया नहीं होगा, तो जर्नी कैसी रही आपकी?
सी वो होता है कि लाइक आपको नॉलेज नहीं होती है और आपको ना एक लाइक अगर आप बच्चे भी होते हैं, आप पंद्रह सोलह साल के भी होते हैं, तो आपको भी लगता है कि यार बाहर जाना ये बहुत डिफिकल्ट टास्क है या आपसे ये होगा ही नहीं, या फिर काफ़ी लोग सोचते हैं कि अगर पैसे लगेंगे तभी आप जा सकते हो, घर वाले पैसे लगाएंगे या प्लॉट बिकेगा या ज़मीन बिकेगी तभी आप जा सकते हो, तो ऐसा नहीं है।
हम्म सही में।
लाइक आई थिंक दुबई एक ऐसी कंट्री है जहाँ पे जाने के लिए आपको अपनी प्लॉट नहीं बेचना। So that's how that's how I I landed there.
hmm
I luckily मैं वहाँ पहुँची गिव अवे कॉन्टेस्ट की वजह से, क्योंकि मैंने गिव अवे कॉन्टेस्ट विन किया।
अच्छा।
उसमें था कि जो दरबार फैमिली थी उनके साथ दुबई फ्लाई करना था, लॉकडाउन के बाद का पहला ट्रिप। सो, बहुत हाइप क्रिएट हुई, तो मैंने पार्टिसिपेट किया, मैं जीत गई और फिर मैं दुबई पहुंच गई। ग्लोबली करते हैं एंड then ऐसे ऐसे धीरे धीरे करके ग्रो किया। सो, काफ़ी अच्छा सफ़र रहा, लाइक ज़ीरो से लेकर वहाँ तक पहुँचना। फिर उसके बाद अभी वहाँ पे जाके मैं रुकी नहीं हूँ, वहाँ पे मैंने थोड़ा सा पॉज लिया है और उसके बाद नेक्स्ट ईयर से फिर मेरी चीज़ें दोबारा से मूव ऑन होनी शुरू होंगी।
हम्म ओके ओके, बहुत शानदार। लेकिन आपको इस इंडस्ट्री के बारे में पता कैसे चला? जैसे एज अ किड जब हम ये चीज़ों में एंटर करते हैं तो हमें इतना आइडिया नहीं होता है कि what is exactly digital marketing, what is PR. तो आपको पता कैसे चला इस इंडस्ट्री के बारे में? कौन था जिसने आपको ये राह दिखाई या फिर आप कैसे इस इंडस्ट्री में एंटर किए?
मैं सच बोलूँ तो मेरा कोई मेंटोर या गॉडफादर नहीं था। सो Being a girl you find it very hard to find a godfather और मेंटोर।
हम्म।
सो ये बहुत डिफिकल्ट होता है। सो, आपको जो भी करना है आपको खुद से ही करने का है।
हम्म।
सो, वो क्यूरियोसिटी होती है ना कि यार लर्न करना है, लर्न करना है, लर्न करना है, ये कैसे हो रहा है।
सही बात है।
तो मेरा मानना है कि एक बार आप घुस जाओगे ना तो अपने आप ये रास्ता बन जाएगा।
हम्म।
लाइक अगर आप डिग करना शुरू करोगे तो आप मंजिल तक पहुंच जाओगे, तो शायद दिक्कत आएगी but still you will learn. अगर प्रॉब्लम्स भी आ रही है तो प्रॉब्लम से बाहर निकलने के लिए भी आप लर्न करोगे कि चलो ठीक है यहाँ से बाहर कैसे निकल सकते हैं, अच्छा ये सिचुएशन आ गया है तो ये क्राइसिस हो गया है तो फिर इसको कैसे ठीक करके आगे बढ़ सकते हो, जो आपका फ्यूचर में जाके जो चीज़ें काम आती है। Like it it happened with me. So सीखते गए, खुद से सीखा।
एग्जैक्टली। मतलब आपने देखा कि यार ये कुछ हो रहा है इस मार्केटिंग इंडस्ट्री में, तो आपने चीज़ों को सीखना स्टार्ट किया एंड धीरे धीरे करके आप सीख कर एंड उसके बाद आपने ग्रो कर पाए। लेकिन जैसे आपने कहा कि ये बहुत आसान है कि लाइक इनिशियली हमको ऐसा लगता है कि बाहर शिफ्ट होना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन जब हम उस चीज़ को करते हैं तो ये हमें लगता है कि हाँ हम कर सकते हैं।
हम्म,
बट अगर एक इंडियन फैमिली को देखें तो ये बहुत ज़्यादा टिपिकल है कि हम उन अपनी फैमिली को मना पाए।
हम्म।
And as an woman entrepreneur I think आपको बहुत सारी डिफ़िकल्टीज फेस करनी पड़ी होगी जब आपने बताया होगा कि मेरा कुछ ऐसा प्लान है कि मैं बाहर शिफ्ट होना चाहती हूँ, तो क्या आपके साथ ऐसा कुछ हुआ था?
अ, बहुत सारा हुआ था। लाइक मैंने अ, मैंने जर्मन पढ़ी हुई है, तो मैंने एज अ जर्मन ट्रांसलेटर काम किया हुआ था चार साल, और वो उस चार साल के बीच ही मैंने अपनी कंपनी खोल ली थी।
अच्छा।
सो लाइक सब इंडियन फैमिलीज का प्रॉब्लम ये होता है कि वो आप पे ट्रस्ट नहीं कर सकती, बट वो ट्रस्ट क्यों नहीं कर सकती?
हम्म।
क्योंकि आप अपने आप को प्रूव ही नहीं कर पाए हो।
हम्म।
एक बार you have to prove yourself, जब आप प्रूव कर दोगे ना तो then they will be like ठीक है चलो ही और she is mature enough to take her his और हर एक्शन
बिल्कुल। एग्जैक्टली।
decisions and all, वो ले सकते है ये बंदी। तो देन थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ था, थोड़ा सा ऐसे हुआ था कि यार ठीक है क्योंकि मैं छोटी रही हूँ और मैं हमेशा घर में ही रही हूँ, सो दे वर लाइक कि नहीं यार लाइक थोड़ा सा, बट ठीक है इट्स फाइन, लाइक आगे जाके अच्छा अच्छा हो गया, वो ठीक हो गया था।
हम्म।
थोड़ा मुश्किल था बट इट वाज हो गया बस।
सही है, सही है, सही है।
हम्म,
तो अभी जैसे कि हमारे साथ में और बहुत सारे व्यूअर्स हैं जो लोग इस पॉडकास्ट को देख रहे हैं, उसमें से कई ऐसे वुमेन एंटरप्रेन्योर्स भी हैं जो अपनी लाइफ में ग्रो करना चाहते हैं।
हम्म, हम्म।
तो अब आप उनको क्या सजेस्ट करेंगे कि अगर वो आपकी राह में जाना चाहते हैं, मतलब आपकी इंडस्ट्री में एंटर करना चाहते हैं, तो कैसे उन्हें स्टार्ट करना चाहिए एंड क्या उनका फर्स्ट स्टेप होना चाहिए, कैसे वो स्टार्ट करेंगे अपनी जर्नी को?
मैं अगर कोई भी बंदा ज्वाइन करना चाहता है ना, चाहे मेल हो फीमेल हो, जो भी ज्वाइन करना चाहता है, एक वो क्यूरियोसिटी होती है ना लर्न करने के। दो तरह के लोग होते हैं, एक होते हैं कि जो सामने वाले बंदे से काम सीख के उसका ही काम खा जाए, दूसरा होता है कि जो साथ रह के ग्रो करता है या वो डिसीजन उसको समझाता है कि नहीं यार अभी मैंने आपके साथ कर लिया, अब मुझे खुद का कर रहा है।
हम्म। हम्म।
So I will suggest you to be the second person.
सही बात है।
Like पहला वाला पर्सन हमेशा आपकी प्रेस करेगा, वो लाइक शुगर कोट करके चीज़ें करेगा कि तारीफ़ करके काम कराएगा। So be like the second one, be the blunt, like not not actually blunt but ठीक है अपनी चीज़ अपनी बातें रखने का समझो।
hmm.
सो, मैं वही कहना चाहूँगी कि लाइक सीखते रहो सीखते रहो यार, एक लेवल पे अपने बारे में भी सोचते रहो कि ठीक है यार आपको भी खुद का करना है। You can not, आप हमेशा से वो इंजन के पीछे वाले डब्बे नहीं बन सकते, कभी कभी एक टाइम पे आके आपको इंजन बनना है।
सही बात है। बिल्कुल।
या
ओके। सो आप ये कह रहे हैं कि आपको लर्न करने पे ज़्यादा फोकस देना चाहिए, सीखते रहना चाहिए, तो आप इन चीज़ों को स्टार्ट कर पाएँगे।
करेक्ट करेक्ट, लर्न करना चाहिए, लर्न करना, बट लर्न करने का मतलब ये नहीं है कि आप सिर्फ लर्न ही कर रहे हो और मॉनेटरी गेन कुछ हो नहीं रहा। सो, कुछ ऐसा लर्न करो कि जिसमें आपको मॉनेटरी गेन भी हो रहा है।
हम्म।
इट्स नॉट लाइक कि आप बारह घंटे किसी के ऑफिस में काम कर रहे हो और आपको इंटर्नशिप का टैग देके लास्ट में चार से पाँच हज़ार पकड़ा दिए जाते हैं। So that is not a learning which I, मेरे को नहीं लगता कि वो लर्निंग है, वो वो लर्निंग नहीं है, वो इट्स लाइक मजदूरी ही है।
हम्म, एग्जैक्टली। एग्जैक्टली। हम्म, बिल्कुल, बिल्कुल सही बात है। लेकिन आप थोड़ा-सा आप ये बताएँ शिव्या मैम, जैसे कि आपने कहा कि आप बहुत सी चीज़ें कर रही हैं, आपने अपनी कंपनी स्टार्ट की, तो एग्जैक्टली आप क्या-क्या सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं एंड आपकी कंपनी मतलब एग्जैक्टली आपकी कंपनी करती क्या है?
हम्म। एग्जैक्टली, मेरी कंपनी एक मार्केटिंग एजेंसी है। फॉर एग्जांपल कोई भी कुछ इवेंट वगैरह होता है, सो वी प्रोवाइड इन्फ्लुएंसर्स कि लाइक कोई ब्रांड लॉन्च हो रहा है तो कैसे वो अपने इन्फ्लुएंसर्स को यूज़ करके उस ब्रांड को फेमस कर सकते हैं।
हम्म,
वो इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग हो गया, प्लस इवेंट्स हो गया, प्लस आर्टिस्ट प्रोवाइड करते हैं, किसी को कोई शो करना है, कुछ करना है तो हम उसमें आर्टिस्ट प्रोवाइड करते हैं।
हम्म,
एंड uh, किसी को शो करना है तो उसमें हम पूरा from zero to the end show कैसे सक्सेसफुल करना है ये सारा का सारा करते हैं। Apart from that PR news publications which is very common. So PR is nowadays more like a news publication and all kind of stuff, so we do that.
Hmm, hmm,
Reputation management, so काफ़ी लोग होते हैं जिनको ट्रोल कर दिया जाता है, लाइक like उनके बारे में मीम बन जाता है and all kind of stuff, और वो इंटरनेट पे सर्कुलेट होना शुरू कर देता है। लाइक जो मीम बनाने वाला होता है वो ये नहीं सोचता कि सामने वाले बंदे पे क्या मेंटली प्रॉब्लम होगा, क्या इफेक्ट करेगा, बट स्टिल उनको बना के मजा आ रहा है तो बना के छोड़ देते हैं।
सही बात है।
तो अगर हमें हमारे पास कंप्लेंट आती है कि ma'am I am getting affected with this because I am involve in this meme meme, so we get it removed.
हम्म,
चाहे यूट्यूब पे हो, इंस्टाग्राम पे हो, फेसबुक पे हो, तो कुछ भी हो, वो सब हम रिमूव कराते हैं, negative links and all kind of stuff. काफ़ी सेलिब्रिटीज प्राइवेट पार्टीज करते हैं, सो, उनकी कोई भी वीडियो बना के ऐसे वायरल कर देता है, so we just get it पीछे से ही, इससे पहले वो बाहर आ जाए उससे पहले हम हटवा देते हैं। एंड हाँ, कोई हैक हो गया है, कोई हैक हो गया है, कोई कुछ भी हो गया है, uh, किसी को कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है, सो वी हेल्प देम कि चलो ठीक है हम देख लेते हैं।
ओके, ओके, तो अच्छा, बहुत शानदार, बहुत शानदार। ये तो बहुत लाइक डीप चीज़ है और ये एक ऐसी चीज़ है जिसकी बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है आज की इस डिजिटल वर्ल्ड में, बिकॉज यहाँ पर जितनी तेज़ी से कोई वीडियो वायरल होते हैं, जितनी तेज़ी से पॉजिटिविटी फैलती है, उससे दो गुना तेज़ी से नेगेटिविटी फैलती है।
हम्म। नेगेटिविटी फैलती है, करेक्ट।
Exactly exactly. तो अभी आपकी जैसे कितनी बड़ी टीम आप मैनेज कर रहे हैं?
सी लाइक अभी हमारा मेरी कंपनी में पाँच लोग हैं and most most of the काम जो हम करते हैं आउटसोर्स कर देते हैं कि ठीक है आप ये हैंडल करो, ये काम करके दे दो एंड काम हो जाएगा।
हम्म हम्म। ओके। हम्म हम्म।
So I feel like hiring अभी मेरे लिए पॉसिबल नहीं है because my plan is to move to other country and then settle my office over there. क्योंकि अगर मैं इंडिया में अभी ऑफिस ऑफिस डाल दूँ या दुबई में ऑफिस डाल दूँ तो बट तो बट मुझे पता है being a girl I have to get married, I have to settle down with someone, settle down with someone.
वाह।
So it's like कि नेक्स्ट ईयर तक मैं फिर उसके बाद से मैं फिर प्रॉपर ऑफिस डाल के एंड then proper hiring वगैरह स्टार्ट होगा जिस भी कंट्री में I I go.
एग्जैक्टली।
So this is the plan right now and most of the काम मेरे आउटसोर्स uh, करके हो जाते हैं, but we I have a very good team, ये कह सकते हैं।
वाह, that's amazing, that's amazing.
या
और एक चीज़ है जिसमें लोगों को बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है, जैसे कि मैंने कई लोगों से सुना है, वो लोग ये कहते हैं कि यार हमने एजेंसी बनाई, हमारे पास काम भी आ रहा है, लेकिन अब हम जब इस काम को आउटसोर्स कर रहे हैं तो हम अच्छे से ट्रैक नहीं कर पा रहे अपने काम को। लाइक कोई काम हो रहा है या नहीं हो रहा है, या फिर जो हमारे फ्रीलांसर्स होते हैं वो डिले कर रहे हैं काम को। तो आप एग्जैक्टली अपने एम्प्लॉयज़ को ट्रैक कैसे करते हैं, या फिर आप ये कैसे एश्योर करते हैं कि यार मैं अप, अपने क्लाइंट को एकदम टाइमली वर्क डिलीवर कर पाएँ?
सी पहले तो प्रॉपर हम चेक करते हैं कि जिसको भी आउटसोर्स कर रहे हैं उसका मार्केट में रिव्यू कैसा है और उसको एक लोकल काम दे के देखते हैं कि ठीक है ये बंदा ये काम कितनी देर में करके दे रहा है।
हम्म।
मैं सिंपल सा एक फैक्ट बोलूँगी, जिसको पैसा कमाना है ना वो जल्दी काम करके ख़त्म करेगा, क्योंकि वो एक काम ख़त्म करेगा तो वो दूसरा काम लेके आएगा।
हम्म।
हाँ, सो हमारे पास टचवुड ऐसा है कि लाइक काम बहुत जल्दी होता है, काम कोई डिले नहीं होता।
दूसरा मिलेगा, सही बात है। हम्म।
सो ये फैक्ट हमारे पास अच्छा है।
वाह। लेकिन जो आप अ, लोगों को हायर करते हैं या फिर आउटसोर्स करते हैं तो उनको आप कहाँ से ढूंढते हैं? ये आप म्यूचुअली ढूंढते हैं या फिर आप कोई फाइवर या फ्रीलांसिंग वेबसाइट से आप पिक करते हैं, या क्या सिस्टम रहता है आपका?
मोस्ट ऑफ देम जिनको काम एक्चुअल में काम करना होता है ना वो मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर देते हैं, बट हम जल्दी कंसिडर नहीं करते क्योंकि काफ़ी you know आज की जो जनरेशन है उनको सबको यही है कि जल्दी जल्दी हो जाए, जल्दी जल्दी हो जाए। आज की जनरेशन में पेशेंस नहीं है।
हम्म। सही बात है।
सो, मैं पहले पेशेंस टेस्ट करती हूँ।
एग्जैक्टली।
मैं जब तक मैं पेशेंस टेस्ट नहीं होगी, लाइक अगर मैंने एक बार रख लिया आपको काम पे तो आप फिर मेरे साथ लाइफ टाइम ही हो, बट उससे पहले आपका एक टेस्ट होता है जो पेशेंस मैं चेक करती हूँ कि ये ये कितना, काफ़ी लोग होते हैं तीन चार मैसेज डाल के छोड़ देंगे, यार छोड़ो ना रिप्लाई नहीं आ रहा है, बट जिसको असली में काम करना होगा ना वो आपके पीछे लगा रहेगा, नहीं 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 मुझे करना है करना है।
हम्म। हम्म। लगा रहे हैं।
तो ऐसे ट्रैक डाउन करती हूँ मैं एंड लोग कांटेक्ट करते हैं एंड जो भी लोगों ने अब तक कांटेक्ट किया है उनको वो अभी तक है साथ।
हम्म।
वाह, that's amazing, that's amazing. तो यहाँ से हमें दो चीज़ सीखने को मिली है गाइस कि अगर आप एक एजेंसी ओनर हैं एंड आप चीज़ों को आउटसोर्स करना चाहते हैं तो आपको एक ऐसे पर्सन्स ढूंढने हैं जो पेशेंट्स हों एंड जो लोग आपको टाइमली वर्क डिलीवर कर पाएँ।
हम्म। कर
एंड दूसरी चीज़ हमने ये सीखी कि अगर आप एक फ्रीलांसर हैं जो काम ढूंढ रहे हैं तो आप क्या कर सकते हैं कि आप जैसे शिव्या मैम है या फिर जो और भी लोग हैं जो लोग अपनी एजेंसी चला रहे हैं, आप उनको खुद से सामने से जाके आप उनको आउटरीच कर सकते हैं।
हम्म।
बिकॉज अगर आपको बैठे बैठे काम आने वाला नहीं है, आपको लोगों तक पहुंचना पड़ेगा, लोगों तक रीच आउट करना पड़ेगा।
हम्म।
एम आई राइट?
करेक्ट करेक्ट नहीं है वो पानी से निकलने के लिए हाथ पैर मारने पड़ेंगे और वो नहीं मारोगे तो फिर बाहर नहीं आ पाओगे।
सही बात है। हम्म, एग्जैक्टली, सही बात है ये एकदम कि गाइज अगर आप लोग को भी काम चाहिए तो आप लोग क्या कर सकते हैं, अलग अलग लोगों तक रीच आउट कीजिए, उनसे आप बात कीजिए एंड तो आपको डेफिनेटली आपका काम मिलना स्टार्ट हो जाएगा।
करेक्ट।
ठीक है, बहुत अच्छा। तो तो फिर मैम अब आपसे हम ये जानेंगे कि जैसे आपने बताया कि आप ऑलरेडी बहुत सी चीज़ें कर रहे हैं, आपने hacking के बारे में बताया कि लाइक अगर किसी के आ, कोई सोशल मीडिया अकाउंट्स हैक हो जाते हैं या कोई प्रॉब्लम आती है तो फिर आप उनको कैसे हेल्प करते हैं।
हम्म।
तो अब आप इसको ये थोड़ा सा इसमें डीप डाउन चलते हैं कि किस प्रकार से आप एक अकाउंट को रिकवर करते हैं, क्या प्रोसेस रहता है, और और चलिए पहले आप इसका आंसर बताइए फिर हम आपसे आगे पूछते हैं।
हम्म। ओके, सो पहले तो हम कैसे उसके अकाउंट को रिकवर करते हैं, पहले हम खुद ही फिगर आउट करते हैं कि ठीक है प्रॉब्लम क्या है। तो सबसे पहले जो लाइक पहले तो हम खुद ही देखते हैं कि लाइक प्रॉब्लम ना खुद ही सॉल्व हो सकती है। अगर आप थोड़ा सा ना जब भी किसी का अकाउंट हैक होता है ना तो वो ना पैनिक हो जाता है।
हम्म
तो पैनिक करने के चक्कर में सबसे पहले वो जाके अपना फेसबुक का लाइक उसका पेज लिंक है तो वो भी डिलीट कर देता है या लाइक वो हटा देता है, लाइक अनलिंक कर देता है।
हम्म हम्म सही बात है।
सो, वो नहीं करना चाहिए लाइक क्योंकि काफ़ी मोस्ट ऑफ द प्रॉब्लम्स ना फेसबुक लॉगिन से ही ठीक हो जाती हैं।
हम्म
और कभी कभी कभार स्पैम्स में अगर आप मेल चेक करोगे तो वहाँ पे आता है कि if that's not you then please click here to change your password immediately. So वो चीज़ ना बंदा पैनिक बहुत जल्दी हो जाता है। और हम क्या करते हैं कि ठीक है हमें पता है कि काम होके हमें पता है काम हो जाएगा।
हम्म
सो, अगर हमसे नहीं हो पाता तो फिर हम फिर ऑफिशियल्स को फिर कांटेक्ट करते हैं, हमारे पास जो इंसाइडर्स हैं उनसे उनको कांटेक्ट करके फिर वैसे हम रिकवर कराते हैं, like through insider and all.
Okay.
क्योंकि अगर आप इंस्टाग्राम अकाउंट आपका अगर हैक हुआ है तो फेसबुक ने जो फॉर्म दे रखा है वो किसी काम का नहीं है, उससे कभी किसी का वापस नहीं आता। उससे बस एक आपको ऑटोमेटेड मेल आएगा कि सॉरी सॉरी हमें आपका कुछ नहीं पता चला तो अब आप नया अकाउंट बना लीजिए।
हम्म
सो इट्स नॉट लाइक, तो हम इनसाइडर से ही करके करते हैं और अपने कॉन्टैक्ट्स हैं लाइक फेसबुक से डायरेक्ट बात करके भी हो सकता है।
हम्म अच्छा।
सो, वैसे
ओके ओके। सो अगर लाइक आज की डेट में इतने सारे अकाउंट्स हैक हो रहे हैं, मेरे भी कुछ दोस्तों के अकाउंट्स हैक हो रखे हैं जिनके अच्छे खासे फॉलोअर्स होते हैं एंड जाके हैक हो जाता है तो बहुत बुरा लगता है। तो हमें अपने अकाउंट्स के साथ में ऐसा क्या चीज़ मेंटेन करके रखना चाहिए या क्या क्या चीज़ें हमें ध्यान में रखनी चाहिए जिससे हमारे अकाउंट्स को हैक होने से हम बचा सकें?
I know. सी अकाउंट को हैक होने से बचाने के लिए अगर आप कोई भी, भी लिंक भेज रहा है उस पर क्लिक मत करो। लाइक लाइक, आजकल most of the accounts hack हो रहे हैं कि लाइक कोई आपका फ़ोन लेके आपके फ़ोन से एक बच्चे की वीडियो है वो आपको बोलता है कि भाई ये मुझे इंस्टाग्राम पे भेजियो एंड जैसे आप वो वीडियो अपने दोस्त को इंस्टाग्राम पे भेजोगे आपका अकाउंट पूरा चला जाएगा।
ठीक है।
एंड तीसरी चीज़ है कि मोस्ट ऑफ द अकाउंट जो हैक होते हैं वो होते हैं
लेकिन ये होता कैसा है एग्जैक्टली ये जो आपने कहा बच्चों की वीडियोस वाला।
सी वो जो वीडियो है वो बिट लिटिल बिट पोर्नोग्राफिक है। सो, तो बच, दो बच्चों की वीडियो अगर आप इंटरनेट पे देखोगे भी तो आपको यूट्यूब पे वगैरह पे वो वीडियो मिल जाएगी। So it's it comes under the child pornography so and Instagram बिल्कुल अलाउ नहीं करता तो वो तुरंत ही विद इन अ सेकेंड जैसे आपने भेजी नहीं आपका एक सेकंड के अंदर आपकी वो वीडियो आपका अकाउंट उठ जाएगा।
okay ओके
एंड सेकंड थिंग है कि बहुत सारे लोग को मैसेज आता है कि गाइस आप ना एलिजिबल हो वेरिफिकेशन के लिए तो प्लीज़ जल्दी से इस लिंक पे क्लिक कर दो, आपको ना दो दिन के अंदर वेरिफिकेशन बैज मिल जाएगा।
हम्म
तो वो तुरंत जाके वो, वो क्या होता है कि लाइक काफ़ी लोग they just want to be over smart they don't ask someone who is working for that purpose कि ऐसा भी होता है। लाइक like, अगर ऐसा होने लग जाता तो हर हर दूसरे बंदे के पास टिक होता है कि ठीक है दो दिन में इस लिंक पे क्लिक करके घर पे ब्लू टिक आ जाता है।
सही बात है।
So they do and they get hacked and मेरे काफ़ी सारे फ्रेंड्स हैं जिनके पास ये मैसेजेस आते हैं तो मैं बोलती यार हैक हो रहा है हैक हो जाएगा। तो सब काफ़ी को लगता है कि नहीं यार मज़े ले रही है ये चाहती नहीं कि मेरे मेरे अकाउंट पे ब्लू टिक आ जाए तो मैं ऐसे ना मैं कर ही देता हूँ। And then then they get hacked so it's it's funny चौथी चीज़ें होती है मेल्स पे काफ़ी सारे आ, वो आएगा कि आपने जो जो एक टिप मैं देना चाहूँगी कि अपने ना मेल डिफरेंट रखो कॉन्टैक्ट मेल डिफरेंट रखो और जो इंस्टाग्राम से लिंक है ना वो डिफरेंट रखो क्योंकि इंस्टाग्राम में ऑप्शन होता है कि अगर आप चाहते हो आपको मेल करो तो आप इस मेल पे कांटेक्ट कर सकते हो और आप जिससे आपका लिंक है ना आप उसको प्राइवेट कर सकते हो उस मेल आईडी को प्राइवेट रख सकते हो।
हम्म हम्म ओके हम्म
So influencers artist and business जो भी लोग जिनका बड़ा अकाउंट चल रहा है कि उनको ये टिप्स ज़रूर फॉलो करनी चाहिए कि डिफरेंट मेल्स रखो अलग अलग मेल रखो।
ईमेल अलग अलग रखें।
सो, ऐसे ऐसे करके लाइक हैक हो रहे हैं।
हम्म
एंड काफ़ी लोग ओ टी पी मांग लेते हैं कहते हैं कि मैंने गेम खेल रहा हूँ मुझे बस एक ओ टी पी चाहिए। एंड वो ओ टी पी वो पता नहीं क्या चेंजेस करके देते हैं। उसमें इंस्टाग्राम ओ टी पी नहीं लिखा आएगा बट उसमें कुछ और ओ टी पी लिखा आता है गेम का ही ओ टी पी लिखा आता है। जैसे आपने ओ टी पी दिया your account is gone
hmm okay बहुत बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं बहुत से स्कैम्स चल रहे हैं मार्केट में।
हाँ। बहुत बहुत स्कैम है। एंड फिर उसके बाद आ, वो कहते हैं कि लाइक हमें फाइव हंड्रेड डॉलर्स का गिफ्ट कार्ड दो। सो इट्स मोर लाइक कि ब्राइब मत दो। क्या फ़ायदा क्या भरोसा कि आपने दे दिया पैसा और उसके बाद वो नहीं देगा अकाउंट वापस। क्या कुछ नहीं पता। इट्स मोर लाइक ना इंटर इंटरनेट की kidnapping like virtually virtually kidnapping
हम्म सही बात है सही बात है। मैंने और भी देखा है कि मेरे कुछ दोस्त हैं उनके अकाउंट्स हैक हो जाते हैं एंड हैक होने के बाद में वहाँ पर कुछ क्रिप्टो से रिलेटेड चीज़ें वो पब्लिश करते हैं और ये कुछ फॉरेक्स ट्रेडिंग से रिलेटेड चीज़ें अपलोड करते हैं।
exactly. एक ये बहुत हो रहा है ये बहुत स्कैम चल रहा है तगड़ा वाला। बहुत तगड़ा स्कैम है।
लेकिन इससे स्कैमर्स को क्या फ़ायदा होता है जो हैक करके वो ऐसा कुछ अपलोड करते हैं तो?
सी इट्स मोर लाइक कि they ask for the money वो कहते हैं कि ठीक है आप इस पे इन्वेस्ट करो एंड लाइक समथिंग समथिंग कुछ होगा क्योंकि मैं अभी तक वहाँ तक पहुँची नहीं हूँ और मैं चाहती हूँ कि मैं ना ही पहुंचूँ वहाँ पे। सो इट्स मोर लाइक कि वो बोलेंगे आप इस वॉलेट में जाओ वॉलेट में पैसा डालो एंड कुछ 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 होगा।
हाँ।
क्योंकि अभी इंस्टाग्राम पे basically most of the time चल रहा है कि आप घर बैठे बैठे पैसा कमा सकते हो just ping on this number तो वो it's स्कैम हम्म।
हाँ, okay. हाँ हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा और एंड वो भी फेक आईडी होती है फेक आईडी में किसी और बंदे की फ़ोटोज़ वो लेके लगा के रखे होते हैं।
हम्म समझ गया।
So it's like very bad
so so, अब हम या आप हमें ये बताइए कि जैसे आपने इंस्टाग्राम के बारे में बताया तो आप और भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को प्रोटेक्ट करते हैं या मेन आपका एक्सपर्टीज इंस्टाग्राम पे ही है?
Instagram Facebook YouTube
okay तो यूट्यूब पे अगर जैसे किसी का चैनल है तो यूट्यूब पे उसको क्या क्या चीज़ों पे ध्यान रखना चाहिए अपने चैनल को हैक होने से बचाने के लिए? क्योंकि आज की डेट में यूट्यूब के तो बहुत सारे मिलियंस ऑफ सब्सक्राइबर्स वाले चैनल भी हैक हो जा रहे हैं और जो रिकवर करना बहुत मुश्किल है। और अगर बाई चांस रिकवर हो भी जाता है तो फिर वो चैनल पे जो ग्रोथ मिल रही होती है ना वो एकदम रुक सी जाती है।
रुक जाते।
लोग कहते हैं कि आपका चैनल फ्रीज हो चुका है।
फ्रीज हो चुका है करेक्ट लाइक यूट्यूब की मुझे लगता है कि सिक्योरिटी चीज़ें इतना सिक्योर नहीं है। लाइक like, मेनली जो हमने यूट्यूब का किया है हमने यूट्यूब का वीडियोस रिमूवल का हमने हमें बहुत सारा काम आता है कि कोई किसी और की वीडियो लेके डाल देता है कोई कुछ और कर देता है।
ओके।
So I feel like YouTube इतना लाइक कोई भी हैक कर सकता है।
hmm.
लाइक अगर थोड़ा सा उसको पता हो ना बट अगर हैक हुआ है ना तो वो रिकवर भी हो सकता है if you use your mind because मेरे एक फ्रेंड का हुआ था तो उसकी मैनेजर ने ही उसको रिकवर करके दे दिया था।
hmm hmm.
क्योंकि आप आपको यूट्यूब एनालिटिक्स नाम का एक पेज होता है एक सेटिंग्स वगैरह या ऐप होता है वो आप उसको इंस्टॉल करके रखो ही रखो उससे आप ट्रैक डाउन कर सकते हो कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा इवन आपका अगर हैक भी हो जाता है।
अच्छा। हाँ हाँ हाँ।
हम्म।
ओके और यूट्यूब हैक होने का तरीका भी यही होता है कि यार लिंक पे क्लिक कराते हैं लोग मेल पे और लिंक पे क्लिक करा के वो हैक करा देते हैं।
बस लिंक लिंक का ही खेल है। हाँ।
ओके तो अगर कोई हमें लिंक भेज रहा है या ओटीपीज़ मांग रहा है या फिर समथिंग लाइक दैट तो हमें वो चीज़ को नहीं करना चाहिए अगर हम अपने चैनल को बचाना चाहते हैं।
नो नहीं। हाँ लाइक
और यूट्यूब पे एक डबल वेरिफिकेशन भी होता है ना, टू स्टेप वेरिफिकेशन।
यूट्यूब यूट्यूब पे है टू फैक्टर टू फैक्टर वाला है यूट्यूब पे तो वो भी कर सकते हैं आप।
हाँ ओके ओके। और गाइज़ अगर आप में से किसी का यार चैनल हैक हो रहा है या कोई दिक्कत आ रही है तो आप शिव्या मैम से कांटेक्ट कर सकते हैं, वो आपको ये सारी चीज़ों में हेल्प करेंगे बिकॉज बहुत लंबा एक्सपीरियंस रहा है मैम का इस फील्ड में एंड बहुत अच्छा भी कर रही है मैम।
हम्म।
तो आप अगर बताना चाहें मैम कि अगर आपने किन किन लोगों के चैनल्स अभी बचाए हैं, अगर आप किसी का नाम लेना चाहें तो, और अगर नहीं तब कोई बात नहीं है।
या सी लाइक हमारा जो मोस्टली साइन होता है एनडीए होता है, हम डिस्क्लोज नहीं कर सकते हैं।
हाँ हाँ वही वही हम्म।
So which is best like काफ़ी बार कोई मुझसे पूछता है आपने किसके लिए काम किया, तो मैं ब्लैंक हो जाती हूँ क्योंकि क्लाइंट्स इतने सारे हैं तो कभी कभार कुछ याद ही नहीं आता। फिर जब आराम से बैठ तो फिर बोलते हैं अरे उसकी हमने हेल्प की थी, हाँ याद है याद है। सो अभी नाम नहीं बता सकते बट स्टिल मार्केट में काम किया है और अगर आप पहुँचे हो मेरे तक तो ऑफ कोर्स मैंने काम किया है तभी आप पहुँचे हो, क्योंकि वैसे नहीं आप Chetan Agarwal किसी को ऐसे अप्रोच नहीं करेगा <laughs> बिना बिना बैकग्राउंड चेक किए।
अरे बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अरे वाह। <laughs> बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, अरे वाह क्या बात कर दी आपने। तो मतलब मैं हम तो आपको अच्छे से जानते हैं, हम सोचे थोड़ा ऑडियंस को भी बताएँ, लेकिन आपने एकदम सही कहा कि एनडीए साइन रहता है तो हम ऐसे नाम डिस्क्लोज नहीं कर सकते हैं।
हम्म।
बट आई थिंक आप अपनी अगर लाइक रेवेन्यू सोर्सेज लोगों को बताना चाहें और ये बताना चाहें कि आप अभी कितना जनरेट कर पा रहे हैं पर मंथ में, बिकॉज ये चीज़ लोग जानना चाहते हैं मोटिवेट होने के लिए। और ये हमारे चैनल पे भी लाइक एक बहुत बड़ा हुक क्वेश्चन है, अगर जिस इंटरव्यू में हम ये क्वेश्चन नहीं पूछते ना, उधर कमेंट्स आने स्टार्ट हो जाते हैं कि क्या चेतन भाई मेन चीज़ तो पूछी नहीं आपने।
यार यार देखो मैं ना ऐसे ना रिवील नहीं कर सकती क्योंकि ये ना पॉडकास्ट शायद मेरे रिलेटिव्स भी देखेंगे और उसके बाद फिर तो लाइक इट्स लाइक अच्छा है, ऐसा नहीं है कि लाइक अच्छा है, लाइक आ
<laughs> बिल्कुल। हम्म। हाँ। यस, इट्स टोटली ओके, ऐसी कोई बात नहीं है। आप मतलब आप हमें एक रफ फिगर भी बता सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है हमें।
यार मैं लाइक इट्स इट्स लाइक कि I can do I can I can do vacation per month इतना है, अच्छी वेकेशन, नॉट अच्छी वेकेशन बट still yeah I can do vacation per month इतना है।
वाह।
I won't give you the certain number but still it's good. And the thing about this business is कि आपका बिजनेस हमेशा से ऐसे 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 नहीं जाएगा, लाइक अप नहीं जाएगा, आपका बिजनेस अप जाएगा और अप जाने के बाद नीचे भी आएगा और नीचे जाने के बाद वो जीरो की लाइन पे भी रहेगा।
नहीं, no problem. हम्म।
सो इट्स मोर लाइक कि आपको कैसे वो जब आपका जीरो रहेगा कैसे आपको अपने आप को बैलेंस करके चलना है, कैसे बचा के चलना है, बिकॉज जो बिल्स हैं वो तो आएंगे ही, जिसको पैसे देने हैं वो आएगा, electricity bills, car bills and all kind of fuels and all, वो आएगा ही आएगा। सो वो कैसे आपको सेव करना है, उससे कैसे क्राइसिस से आपको निकलना है, वो आपको देखना पड़ेगा।
सही बात है।
सो इट्स मोर लाइक कि हमेशा आपका अप अप नहीं होगा, up down stable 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 up down zero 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 and then high rise high होगा।
हम्म।
हाँ हाँ हाँ।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली एकदम सही बात है। इट्स टोटली ओके, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हाँ चलता है। एंड uh, मैं आपसे अब ये जानना चाहता हूँ कि लाइक uh, अभी आप uh, इतनी सारी चीज़ें कर रहे हैं, आज की डेट में सारी चीज़ें अच्छी चल रही हैं, जो एक व्यक्ति की नॉर्मल सी जो चीज़ होती है, रोटी कपड़ा मकान, सारी चीज़ें आपने अचीव कर ली है इतनी कम एज में, तो अब कैसा लगता है?
हम्म हम्म
लाइक जब हम ये सारी चीज़ें कर रहे होते हैं तब हमें बहुत सी प्रॉब्लम्स आ रही होती है, उस समय बहुत से लोग टोकते हैं, रोकते हैं, बहुत सी दिक्कतें भी आती हैं। एंड आई थिंक एज अ गर्ल आपको आई थिंक थोड़ा थोड़ा और ज़्यादा आप चीज़ें फेस करनी पड़ी होंगी, कुछ डिफ़िकल्टीज फेस करी पड़ी होंगी। तो आज जब आप ये सारी चीज़ें कर रखी हैं तो अब आपको कैसा महसूस होता है?
यार मतलब एक ऐसा बच्चा जिस जो नलायक सा था उसको अचानक से अचानक से तो नहीं बट स्टिल पता है मेरे को अगर मैं पीछे की स्ट्रगल देखती हूँ ना तो मुझे लगता है अरे इतनी जल्दी मिल गया। बट मैं अगर काम माइंड से देखूँ ना तो मैंने कैसे कैसे धीरे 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 काम करके मैं यहाँ तक पहुँची हूँ। तो लगता है कि finally I made it so I have been मैं पढ़ पढ़ने लिखने में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड कभी से नहीं थी। और मैंने मैंने साइंस ली थी और वो भी पापा के कहने पे साइंस लिया था और वो भी मेरे को समझ में कभी नहीं आया।
वाह
I used to fail I used to fail in all the exams and luckily मैं पास हो गई ट्वेल्थ में।
या
सो वो एक ना टीचर्स के दिमाग में भी इमेज बन जाती है कि यार इससे ना कुछ नहीं हो सकता। She will be like this only so जब आप वो uh, वो जो बैरियर आप निकल जाते हो ना एंड then फिर आपको वो लोग मैसेज करते हैं I am आपकी टीचर से आपको मैसेज करते हैं I am very proud of you I am very glad like we we had we had a student like this so it feels good कि चलो ठीक है एटलीस्ट जो आपको बोलते थे आपसे कुछ नहीं होगा and now they are saying कि ऐसा होगा।
हम्म सही बात है। एग्जैक्टली
एंड जो लोग आपको समझते थे कि आपसे कुछ नहीं हो सकता कोई काम नहीं कर सकते and at the end end of the year या एंड ऑफ़ द डेकेड आके आप, आपको जो चाहिए थे आपने कभी काफ़ी सारी चीज़ें मैनिफेस्ट करके मैंने ली है कि like manifestation works a lot manifestation manifest करोगे तो काफ़ी सारी चीज़ें होगी लाइक मैनिफेस्ट वर्क्स एंड फिर उसके बाद मैंने अभी रिसेंटली लाइक मेरा सपना था क्योंकि मैंने जर्मन पढ़ी है तो मेरा था कि यार ज़िंदगी में ना एक बार जर्मनी जाना ही जाना ही है।
एग्जैक्टली मैं भी बिलीव करता हूँ।
So I think in in October I did my Europe trip for ten days so वो मैंने मैनिफेस्ट किया था पेरिस जर्मनी एम्स्टरडैम सो वो मेरा हुआ like manifestation works and that's it like never give up like लोग बोलेंगे यार कि आपसे नहीं होगा, लोग हंसेंगे, क्योंकि मेरे मेरे काफ़ी मेरे खुद के फ्रेंड्स मुझ पे हँसते थे जब मैं ऐसे काम करती थी तो they used to से अरे यार तेरे से कुछ नहीं हो सकता, पागल है, तू जॉब कर।
वाह हंड्रेड परसेंट
जब मैं अपनी जॉब छोड़ी थी तो मेरे जॉब वालों ने बोला, तू पागल है how will you able to pay bills but एक बार अगर आप उस जोन से निकल गए ना ऑफ़िस वाले आपको ना इमोशनल ब्लैकमेल करेंगे, और अगर आप उस जोन से निकल गए ना तो आप कुछ भी कर सकते हो। वो जो इमोशनल ब्लैकमेलिंग होती है ना फैमिली जब फैमिली को इन्वॉल्व कर लेंगे, यार फैमिली का कैसे करोगे? कैसे होगा? कैसे बिल्स पे करोगे?
हम्म।
कैसे एक एक महीने भी सैलरी नहीं आई तो क्या होगा? बस you have to just believe in yourself और मेरा था कि मैं ना छोटी थी तो फिर मेरे को इतना लाइबिलिटीज नहीं था। बट स्टिल एक दिमाग में होता है कि नहीं यार अगर सब कर रहे हैं तो मुझे तो करना है ही।
हम्म।
I have I have to do right so I did it so it feels good it feels good and फिर अभी वही लोग बोलते हैं कि like we are very proud of you tell me how can I work with you so it's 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 funny बहुत फनी लगता है।
सही बात है। <laughs> एग्जैक्टली एग्जैक्टली बहुत शानदार बहुत शानदार।
या
एंड सीरियसली बहुत अच्छा लगता है जब आपने खुद कुछ चीज़ को अचीव किया है सेल्फ मेड तरीके से आप सेल्फ मेड बन चुके हैं तो सीरियसली uh, बहुत अच्छा लगता है एंड दिल से बहुत खुशी भी होती है जब आपको वही लोग जो आपको कुछ समय पहले तक रोक रहे थे वही लोग आज आपको अप्रिशिएट करते हैं तो दिल से बहुत अच्छा लगता है ये सारी चीज़ें होते हुए।
करेक्ट
बहुत शानदार। एंड मैनिफेस्टेशन सीरियसली वर्क करता है। मैं भी इसका एक बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। लॉ ऑफ अट्रैक्शन को मैं ट्रूली बहुत ज़्यादा बिलीव करता हूँ। एंड मैं रेगुलर बेसिस पे इसको फॉलो भी कर रहा हूँ। लास्ट वन टू ईयर्स से आई थिंक मैं चीज़ों को फॉलो कर रहा हूँ। एंड सीरियसली मेरी लाइफ में भी इसका एक बहुत बड़ा रोल रहा है, जो मतलब मैं सच में बहुत ज़्यादा इसको बिलीव करने लगा हूँ।
मैंने
एंड अभी भी मैं लाइक रेगुलरली चीज़ों को फॉलो करता रहता हूँ, नई नई चीज़ें सीखता रहता हूँ, कोर्सेज करता रहता हूँ इससे रिलेटेड।
करेक्ट या मैनिफेस्टेशन बहुत वर्क करता है क्योंकि एमीवे का बहुत साल आई थिंक चार तीन चार साल पहले एक गाना आया था उसमें उसने बोला था कि इंतज़ार है उस वक्त का जब घूमूँगा मैं अपनी कार में और जो मेरे को लेनी है अपनी कमाई के आधार पे।
हम्म।
So I I used to sing that song की and then after two years I got my own car and then I played that song कि नाउ ठीक है अब है ये मेरी।
wow. hmm.
<laughs> So that this is how manifestation works this is how it works.
<laughs> Exactly exactly वो एक मूवी भी है ना द सीक्रेट, आपने देखी होगी आई थिंक।
नहीं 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 देखी। But I believe law of attraction manifest it works and also you have to be you
वो या एग्जैक्टली आप वो मूवी देखना मैं रेकमेंड करता हूँ आपको, द सीक्रेट मूवी बहुत शानदार है लाइक।
done done and also पता है you have to be grateful with the manifestation you have to be grateful you have to be generous ऐसा नहीं है कि आपके पास कोई छोटा बंदा भी हेल्प मांगने आ रहा है तो आप उसको बोले चल ना जाना कौन है तू?
हाँ, 100% ट्रू।
It's more like if you are very nice with a big person then you have to be nice with a small person also क्योंकि मैं सोचती हूँ मैं हमेशा से ना अपने आप को दूसरे की सिचुएशन पे रख के सोचती कि यार अगर मैं इसकी जगह पे होती तो मेरे को कितना बुरा लगता।
<laughs>
So that's why I help I help I help I help a lot.
hmm. Exactly 100% 100% like आपको ग्रेटफुल तो रहना ही पड़ेगा। अगर आप अ, अच्छे से ग्रेटफुल नहीं है, बहुत ज़्यादा एटीट्यूड है आपके अंदर, तो आप कैसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि सामने वाला आपके साथ में अच्छे से बिहेव करेगा?
Correct correct correct
अगर आप जैसे सामने वाले से बिहेव करोगे वो भी आपसे वैसे ही बिहेव करेगा, राइट?
exactly.
तो बहुत शानदार। अब मैम आपने बताया आपके पास्ट के बारे में, आपके प्रेजेंट के बारे में, अब थोड़ा सा फ्यूचर के बारे में बताएँ कि यार अब यहाँ पर पहुँचने के बाद भी आप रुकने वाले तो हो नहीं है, तो मैं समझ चुका हूँ आपसे बात करके। तो अभी आप आगे का क्या प्लान सोच रहे हो, आगे क्या करना है लाइफ में, क्या-क्या चीज़ें अचीव करनी है और, और क्या प्लान्स हैं आपके, उसके बारे में कुछ बताएँ।
यार चेतन मेरा है कि मेरे को लाइक काफी लोगों के साथ होता है कि एक सर्कल में घूम के ना वो सर्कल में ही पहुँच जाते हैं और उसी को सर्कल चलाते रहते हैं। तो it's more like a nine to five job हो जाता है लोगों के लिए।
सो, मेरा है कि ना मेरे को मेरे को ना जलेबी बना, जलेबी बनाने का शौक है कि सर्कल शुरू हो उसके बाद दूसरा सर्कल शुरू हो फिर तीसरा सर्कल शुरू हो ऐसे ऐसे करके टेढ़ा मेढ़ा हो जाऊँ।
हम्म।
तो मेरा मार्केटिंग तो अच्छा चल रहा है। So apart from that once I once I am settled in other country I will मैं दूसरी सेक्टर्स में लाइक घुसूँगी कि अच्छा ये भी हो रहा है तो मेरे को ट्राई करना है।
<laughs> हाँ।
मेरा जो अभी भी क्यूरियोसिटी है कि यार ये कर रहे हैं तो कैसे हो रहा है? लाइक like, अगर एक सक्सेसफुल इवेंट हो रहा है तो कैसे हो रहा है? सो, वो मेरे को दोबारा से सब कुछ स्टार्ट करना है।
हम्म।
I can अभी मैं नहीं कर सकती because मेरा अभी कोई ठिकाना ऑफिशियल है ही नहीं। Once I am married then मैं बोलूँगी हाँ ये मेरा ठिकाना है I can do anything over there so मेरे को भी मेरे को अभी जॉब भी करनी है बट अभी मैं कर नहीं सकती।
एग्जैक्टली।
It's not job करनी है because of the money but वो क्या होता है कि जब आप स्टार्टिंग में जॉब करते हो ना तो आपकी पर्सनैलिटी बहुत डिफरेंट होती है, बच्चों जैसी होती है, आपकी सोच बच्चों जैसी होती है, आपके कपड़े तो बच्चों जैसे होते हैं।
hmm.
सो, अभी जो पर्सनैलिटी है वो डिफरेंट है, अभी जो मेरी माइंडसेट है वो डिफरेंट है, अभी जो मेरा लोगों से बात करने का तरीका है वो डिफरेंट है।
हम्म। बिल्कुल।
सो, मेरे को ऑफिस ज्वाइन करना है। So and I don't think so कि दो तीन महीने के लिए मुझे कोई नौकरी देगा क्योंकि तीन महीने का तो प्रोबेशन ही होता है छह महीने का तो प्रोबेशन ही होता है। सो आई डोंट थिंक कि मुझे कोई जॉब देने वाला है। सो, मेरा जो भी होगा ना मेरा सब बाहर ही लाइक कहीं और ही सेटल डाउन होके होगा।
हम्म।
सो, मैं मैं ग्रो करूँगी एंड होपफुली हम फिर से पॉडकास्ट पे बैठेंगे और जो मैंने नए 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 सेक्टर स्टार्ट किए होंगे वहाँ पे हम बात करेंगे कि ठीक है ये हो रहा है वो हो रहा है ये हो रहा है वो हो रहा है।
<laughs> अरे बिल्कुल। डेफिनेटली डेफिनेटली हम रेगुलरली आपके साथ में टच में रहेंगे एंड हम फिर से एक पॉडकास्ट करेंगे किसी और टॉपिक के ऊपर, किसी और चीज़ को डीप डाउन अंडरस्टैंड करेंगे।
करेक्ट
आज के इस टॉपिक में हमने बहुत सी सीखा कि hacking के बारे में कि अगर आपका कोई भी प्रोजेक्ट हैक हो जाता है तो आपको क्या करना चाहिए, अकाउंट्स को कैसे आप बचा सकते हैं hacking से, एंड लोगों को भी बहुत सी चीज़ें सीखने को मिली, उनको वैल्यू मिली। तो गाइज़ अगर आपको लाइक वैल्यू मिली तो यार वीडियो को लाइक ज़रूर करें, एंड अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो रही है तो मैं शिव्या मैम का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और वहाँ पर जाके चेक कर सकते हैं एंड मैम को डीएम कर सकते हैं। तो गाइज आप लोग मेरा नाम बता देना कि हम चेतन की वीडियो से आए हैं, तो आई थिंक मैम आपको रिप्लाई भी कर देंगी।
हाँ प्लीज़ <laughs> हाँ please and also stay happy like कोई भी सिचुएशन चाहे बैड ही आ रही है तो पैनिक मत हो पैनिक मत हो।
अरे मैम एक बात बताओ यार, आप इतना खुश कैसे रहते हो? मैंने आपकी स्टोरीज देखी, आपका प्लेटफॉर्म्स देखा, मतलब आप इतनी सारी चीज़ों को कर रहे हो, लेकिन आपके मतलब बातों से या फिर आपके ऐसे लगता नहीं है कि आपके दिमाग में बहुत ज़्यादा टेंशन है या बहुत ज़्यादा हेक्टिक स्केड्यूल है आपका। आप हमेशा लाइक जब भी मैं कॉल करता हूँ आपको, हेलो चेतन कैसे हो आप, मतलब एकदम एनर्जी में रहते हो आप, अलग ही एक एनर्जी में रहते हो। एंड और एक चीज़ मैंने देखा है कि आपकी जो स्टोरीज़ हैं सारी चीज़ें हैं, हमेशा आप मीम्स एंड ये सारी चीज़ें, हंसी मजाक की चीज़ें बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत हैप्पी रहते हो आप यार, इसके पीछे का क्या सीक्रेट है वो बताओ यार लोगों को।
यार मेरे को लगता है कि ना ऐसे पॉजिटिव रहने से ना और लोग पॉजिटिव होंगे। सो फॉर एग्जांपल चेतन आप मुझे कॉल करो, आप मुझसे पूछो हाय शिव जी कैसे हो, मैं तो बिल्कुल ठीक नहीं हूँ, मेरे ये प्रॉब्लम चल रही है, तो उसके बाद ना आप भी आप भी नेगेटिव हो जाओगे, अरे यार। और अगर मैं अच्छे से बात करूँगी अरे हाँ, तो आपको भी एक पॉजिटिव वाइब्स मिलेगी, आपको भी होगा कि अरे यार बड़ा मजा आ गया बात करके, it's good.
हाँ हाँ।
So it's more like कि आप ठीक है लाइक आई आई अंडरस्टैंड हर बंदा डिप्रेस होता है तो बट डिप्रेस हो तो उसका मतलब ये नहीं है ना कि आप स्टोरीज डाल के लोगों को भी डिप्रेस कर दो।
हम्म। सही बात है।
इट्स मोर लाइक दुनिया में ना हेट बहुत है। बहुत हेट है।
एग्जैक्टली।
दुनिया में ना इट्स इट्स लाइक जेनरोसिटी है ही नहीं।
हम्म। सही बात है।
लाइक हैप्पीनेस कोई फैला ही नहीं रहा। वो तो हमारे मीम पेजेस है, वो थोड़ा सा हंसा देते तो इसलिए मैं भी थोड़ा सा लाइक फनी फनी चीज़ें कर लेती हूँ।
हम्म।
सो इट्स मोर लाइक कि अगर मैं पॉजिटिव रहूँगी तो अभी रहूँगी तो मेरे आसपास का और भी पॉजिटिव रहेगा। कि और अगर मैं ही नेगेटिव हो गई तो मेरी जो एनर्जी है वो तो डाउन हो जाएगी, वो भी नेगेटिव हो जाएगी।
बिल्कुल।
सो इट्स मोर लाइक कि मैं पॉजिटिव ही रहती हूँ।
हम्म।
और ऐसा नहीं है कि यार हर बंदा नहीं रोता, हर बंदा रोता है। कोई इंस्टाग्राम पे रोता है, कोई रात को सोने से पहले रोता है, <laughs> पर रोता हर बंदा है।
हम्म। <laughs> सही बात है, सही बात है, एकदम मुद्दे की बात है। और ये बात एकदम सही कही आपने यार, जब भी हम कॉल पे बात करते हैं या जब भी कॉल करते हैं तो मेरे को भी एनर्जी फील होती है कि अगर हम ले- ऐसे आराम से बात कर रहे हैं ना, हम सीधे हो जाते हैं कि अरे हाँ हाँ कैसे हैं आप, क्या चल रहा है, क्या नया प्लान है, क्या चीज़ें हैं, मज़ा आता है।
हाँ। हाँ। हाँ।
हाँ, तो अब शिव्या मैम लास्ट क्वेश्चन आपके लिए और लास्ट क्वेश्चन हमारी जनता के लिए, जितने भी हमारे व्यूअर्स इस वीडियो को देख रहे हैं, क्या एक एडवाइस आप उनको देना चाहोगी, एक एक्शन प्लान, एक ऐसी चीज़ जिससे वो अभी उठें और काम पे लग जाएं और अपनी सक्सेस के पीछे भागते रहें और एक दिन ज़रूर अचीव करें।
हम्म।
नेक्स्ट पॉडकास्ट जब हम आपके साथ करेंगे वही लोग आके कमेंट करेंगे कि शिव्या मैम आपके कारण आज मेरी लाइफ ट्रांसफॉर्म हो गई। तो एक एडवाइस उनके लिए।
यार एडवाइस ये है कि टाइम वेस्ट मत करो, टाइम बहुत कम है। लाइक साल मुझे लगता है कि 2022 अभी शुरू हो गया था और ये खत्म होने वाला है।
हम्म।
सो टाइम नहीं है, एज बढ़ रही है, हमारे आसपास का कंपटीशन बढ़ रहा है, बट ऐसा भी नहीं है कि आप स्ट्रेस लेके बैठ जाओ, ऐसा भी नहीं कि पंद्रह साल की उम्र में आप बोलो हे भगवान मुझे पैसा कमाना है।
बिल्कुल।
No, just finish your studies, work on your skills, be happy. And the most important thing is कि शॉर्टकट मत लो। काफ़ी लोग शॉर्टकट लेने के चक्कर में स्कैम कर लेते हैं या बर्बाद हो जाते हैं, तो शॉर्टकट मत लो। एंड काफ़ी लोग बोलते हैं कि यार सी मेरे को भी काफ़ी लोग देखते तो बोलते हैं कि यार ये बहुत अच्छा करिए, बहुत अच्छा करिए, मुझे भी करना है।
हम्म, हम्म, हम्म।
बट पीपल डोंट नो कि अगर आप मेरे इंस्टाग्राम की फीड्स स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपको पता चलेगा मैं रियल मैंने कहाँ से स्टार्ट किया है। सो, आप दिखा सकते हो, लाइक उसमें ना ऐड कर सकते हो इंटरव्यू में कि मैंने कहाँ से स्टार्ट किया है।
हम्म। हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो इट्स मोर लाइक कि हर बंदे की अपनी स्ट्रगल होती है और टाइम से पहले और टाइम के बाद किसी को कुछ नहीं मिलता, सबका सबके टाइम पे मिलेगा।
हम्म।
But don't give up, don't give up, be happy. And कोई प्रॉब्लम है तो we are always here and we I I I give good lessons.
exactly. exactly, Exactly. <laughs> बहुत शानदार, बहुत शानदार। तो गाइज आप लोग फॉलो कर लो शिव्या मैम को, वहाँ से आपको बहुत सी चीज़ें सीखने को मिलेंगी, रेगुलर मोटिवेशन मिलती रहेगी जैसे मुझे मिलती रहती है। And make sure to subscribe the channel. आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी, आई नो that. कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं and make sure to subscribe. मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you ma'am for being in our channel.
My pleasure Chetan, hope to see you soon. Bye.
Okay, bye bye.